हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि औसत को कैसे निकाला जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक प्रश्न है, इसका आपको औसत निकालना है। देखिए, औसत का नियम होता है कि आपको सभी संख्या को जोड़ना है और जितना संख्या को आप जोड़ते हैं उतना ही से आपको भाग लगाना है। देखिए, औसत का फार्मूला होता है राशियों का योग बट्टा राशियों की संख्या, यानी जितने भी राशि दिया हुआ है इसका आपको योग करना है। योग का मतलब होता है जोड़। तो चलिए सबसे पहले आपको सभी संख्या को जोड़ के रूप में लिख लेना है, यानी आठ प्लस छः प्लस बारह प्लस चार प्लस दस। देखिए यहाँ पर संख्या जो था वह था दस तक। अब देखिए इसके बट्टा में आपको लिखना है राशियों की संख्या, यानी यहाँ पर आप कितने संख्या को जोड़ रहे हैं। यहाँ पर देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, यानी कुल संख्या पाँच है। तो इसमें हम लोग भाग लगाएंगे पाँच से। अब आपको देखिए यहाँ पर जो भी संख्या है इसको जोड़ना है। आठ और छः यह हो जाएगा चौदह, चौदह और बारह को जोड़े यह हो जाएगा छब्बीस, छब्बीस और चार को जोड़े यह हो जाएगा तीस, तीस और दस को जोड़े यह हो जाएगा चालीस। यानी संख्या को जोड़ने के बाद यह आ गया चालीस। इसके बट्टा में देखिए है पाँच। अब आपको पाँच से भाग लगाना है चालीस में। पाँच से चालीस को काटें तो यह कट जाएगा आठ बार में। यानी इस प्रश्न का औसत कितना निकल करके आ गया, वह आ गया आठ। तो आप लोग इसे अच्छे तरह से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम लोग दूसरा प्रश्न को हल करते हैं। तो देख सकते हैं पर दूसरा प्रश्न है, आपको यह संख्या का औसत को निकालना है। देखिए यहाँ पर जो भी संख्या है सबसे पहले आपको जोड़ के रूप में लिख लेना है। यानी देखिए यहाँ पर चार है, छः, दो, एक प्लस पाँच। देखिए यहाँ पर जितना संख्या है उतना ही से आपको भाग लगाना है। देखिए यहाँ पर संख्या है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, यानी कुल संख्या जो है वह है सात। तो हम लोग इसमें भाग लगाएंगे सात से। अब आपको यहाँ पर संख्या को जोड़ना है। नौ और आठ यह हो जाएगा सत्रह, सत्रह और चार यह हो जाएगा इक्कीस, इक्कीस और छः यह हो जाएगा सत्ताईस, सत्ताईस और दो यह हो जाएगा उनतीस, उनतीस और एक तीस, तीस और पाँच यह हो जाएगा पैंतीस। और इसके बट्टा में देखिए सात। अब आपको सात से पैंतीस को काटना है। सात से पैंतीस यह कट जाएगा पाँच बार में। यानी इस प्रश्न का औसत निकाले तो इसका आंसर आ जाएगा पाँच। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि औसत को कैसे निकाला जाता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा।